राधे राधे मित्रों, 5 जून 2020 को पड़ रही है ज्येष्ठ माह की पूर्णिमा। मित्रों, बहुत ही पावन दिन है ये और इस दिन इस साल यानी साल 2020 में लग रहा है एक चंद्र ग्रहण। मित्रों, 5 जून की रात को ग्यारह बजकर के सोलह मिनट से शुरुआत हो जाएगी इस चंद्र ग्रहण की और इसकी समाप्ति होगी रात के ही दो बजकर के बत्तीस मिनट पर। ग्रहण रात को बारह बजकर के चौवन मिनट पर अपने अधिकतम प्रभाव में होगा। ये ग्रहण यद्यपि एशिया, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका में देखा जा सकेगा, लेकिन चूंकि ये उपछाया चंद्र ग्रहण है तो इसलिए सामान्य चंद्रमा और ग्रहण में अंतर कर पाना मुश्किल होगा। ग्रहण के समय चंद्रमा के आकार में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा, बस इसकी छवि थोड़ी सी मलिन हो जाएगी। उपछाया चंद्र ग्रहण का सूतक काल मान्य नहीं होता क्योंकि इस ग्रहण का प्रभाव नहीं होता, तो इसीलिए इस ग्रहण के लिए सूतक काल मान्य नहीं होगा और आप अपनी पूजा पाठ अपने रूटीन के हिसाब से कर सकते हैं। मित्रों, jyestha purnima के दिन हमें कुछ विशेष कार्य जरूर करने चाहिए। क्या कार्य करने चाहिए अब वो देख लेते हैं। सबसे पहले सुबह स्नान आदि करने के पश्चात हल्दी में थोड़ा सा पानी मिला करके घर के मुख्य दरवाजे या प्रवेश द्वार पर ओम और स्वास्तिक बनाइए। इसके साथ ही आम के ताजे पत्तों का बना हुआ तोरण वहां पर बांधिए। इससे घर का वातावरण बहुत अच्छा रहता है, घर में शुभता आती है और जीवन की समस्याएं दूर होती हैं। दूसरा कार्य जो आपको jyestha purnima के दिन करना चाहिए तो भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी का विशेष पूजन इस दिन करना चाहिए। मित्रों, पूर्णिमा पर भगवान विष्णु के साथ साथ माँ लक्ष्मी का भी अभिषेक कीजिए दक्षिणावर्ती शंख में केसर मिश्रित दूध भरकर, बहुत शुभ होता है ये। इसके अलावा पीपल के वृक्ष का भी आपको इस दिन विशेष पूजन करना चाहिए। तो उसके लिए आप लोटे में पानी भरकर कच्चा दूध थोड़ा सा डालकर और साथ में बताशा डालकर पीपल के वृक्ष को अर्पित कीजिए, क्योंकि इसमें माँ लक्ष्मी का वास माना जाता है। और उनसे प्रार्थना कीजिए कि वो आपके साथ स्थायी रूप से आपके घर में निवास करें। ऐसा करने से जहां माँ लक्ष्मी की कृपा से संपन्नता आती है, वहीं दूसरी ओर रुका हुआ धन भी प्राप्त होता है और कार्य में बढ़ोतरी होती है। तो इस दिन भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी का पूजन आप जरूर कीजिए। तीसरा कार्य जो आपको इस दिन करना चाहिए तो सत्यनारायण भगवान की कथा सुनना बहुत ही शुभ माना जाता है। मित्रों, यद्यपि सत्यनारायण भगवान की कथा परिवार के साथ यानी कुटुंब के साथ सुनी जाती है, पर अगर ऐसा नहीं हो सकता तो उन परिस्थितियों में आप खुद भी बैठ करके सत्यनारायण भगवान की कथा पढ़ या सुन सकते हैं।
अगला कार्य जो आपको इस दिन करना चाहिए वो है भगवान शिव का पूजन। मित्रों, पूर्णिमा के दिन भगवान शिव का पूजन बहुत ही शुभ फलदायी होता है, तो भगवान शिव का विधिवत पूजन कीजिए। हो सके तो रुद्राभिषेक कराइए या शिव अष्टोत्तर अर्चन कीजिए। ऐसा माना जाता है कि पूर्णिमा के दिन घिसे हुए सफेद चंदन में केसर मिलाकर भगवान शंकर को अगर आप अर्पित करते हैं तो इससे घर की कलह और अशांति दूर होती है। तो भगवान शिव का पूजन भी आप जरूर कीजिए। अगला है बरगद के वृक्ष का पूजन। मित्रों, jyestha purnima को vatpurnima भी कहा जाता है और बहुत विशेष दिन होता है ये उनके लिए जो विवाहित स्त्रियां हैं। अपने पति की लंबी आयु के लिए और सौभाग्यशाली जीवन के लिए इस दिन वे वटवृक्ष का विधिवत पूजन करती हैं। अगला कार्य है चंद्रदेव को अर्घ्य देना। मित्रों, सफल दाम्पत्य जीवन के लिए प्रत्येक पूर्णिमा को पति पत्नी को चंद्रदेव को दूध का अर्घ्य जरूर देना चाहिए। इससे दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनी रहती है। इसके अलावा जिन लोगों के जीवन में धन से जुड़ी हुई समस्याएं हैं, उन्हें पूर्णिमा के दिन चंद्रोदय के समय चंद्रमा को कच्चे दूध में चीनी और चावल मिलाकर ओम श्राम श्रीम श्रौम श्रह चंद्रमा से नमः कहते हुए या फिर ओम ऐम क्लीम सोमाय नमः इस मंत्र का जप करते हुए अर्घ्य देना चाहिए। इससे धीरे धीरे करके उनकी आर्थिक समस्याओं का निराकरण हो जाता है। अगला कार्य जो आपको jyestha purnima के दिन करना चाहिए, तो चूंकि शुक्रवार को ये पड़ रही है और शुक्रवार का दिन भी मां लक्ष्मी का विशेष दिन माना जाता है, तो इस jyestha purnima को रात को 9 से 10 के बीच अगर आप अष्टलक्ष्मी साधना करते हैं तो निश्चित तौर पर आपके जीवन में सदैव मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। मित्रों, अष्टलक्ष्मी यानी आदि लक्ष्मी, धान्य लक्ष्मी, धैर्य लक्ष्मी, गज लक्ष्मी, संतान लक्ष्मी, विजय लक्ष्मी, विद्या लक्ष्मी, ऐश्वर्य लक्ष्मी, इन आठों स्वरूपों का पूजन करने से व्यक्ति के जीवन में कभी भी धन से जुड़ी हुई कोई भी समस्या नहीं रह सकती। इसके साथ ही jyestha purnima की शाम को अपने घर के ईशान कोण में यानी नॉर्थ ईस्ट में गाय के घी का दीपक जलाइए और दीपक में लाल रंग के धागे का प्रयोग कीजिए रुई की जगह। इसके अलावा चूंकि पूर्णिमा का दिन है तो दान करना बहुत ही श्रेष्ठ फलदायी होगा। गरीबों को दान कीजिए, विशेष तौर पर सफेद रंग की वस्तुओं का जरूर दान कीजिए। इस दिन अगर हो सके तो 3 कुंवारी कन्याओं को खीर खिलाइए और पीला वस्त्र व दक्षिणा देकर विदा कीजिए। तो मित्रों, jyestha purnima के दिन जरूर कीजिए ये कार्य। हम आशा करते हैं ये जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी। नमो नारायण।